गाय का झूठा पानी छिड़क दें घर में इस जगह, पैसे वालों में गिनती होने लगेगी। जी हाँ मित्रों, थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि हम गौ माता की बात कर रहे हैं। वंदे गौ मातरम ये शब्द बोलते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि गाय के झूठे पानी में कितनी ताकत है। गाय का झूठा पानी आपके कायाकल्प कर सकता है। आपकी गिनती अमीरों में होने लगेगी, पैसे वाले में होने लगेगी, धन्ना सेठ आपको लोग मानने लगेंगे। ऐसा प्रभाव होता है गौ माता के झूठे पानी का। तो वीडियो में बने रहिए अंत तक। हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट डॉक्टर Uma Shree. आज बेहद खास जानकारी आपके लिए हमेशा के लिए, हमेशा की तरह लेकर आए हैं, जो आपको फ़ायदा पहुंचाने वाली है। जानकारी पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी के साथ में सुरभि माता की भी जय बोलें, जो आदि गौ कही जाती हैं। इनके जय जयकार करने से आपको लाभ होता है। गाय के लिए जो रोटी बनाते हैं वो प्रथम रोटी के रूप में आप बनाते हैं और उसके साथ अगर आप गुड़ रख के गौ माता को देते हैं तो आपके जन्मों जन्मों की गरीबी मिट जाती है। आपको ऐसी सुख संपदा प्राप्त होती है जिसको देखकर दुनिया हैरान हो जाती है। गाय का झूठा पानी इतनी ताकतवर होता है, उस पानी का छिड़काव आप अपने ड्राइंग रूम में करते हैं या जो नेगेटिव एनर्जी आपके घर में है उसको दूर करने के लिए प्रयोग में लेते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। गाय का झूठा पानी एक गिलास में भरें और उसको आप पूजा स्थान में रखते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलता है। सब देवी देवताओं की कृपा आप पर बनी रहती है, सभी ग्रह आपके अच्छे हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि अनेक ग्रह किसी भाव में स्थित होते हैं और एक ग्रह वहाँ बैठकर दूसरे ग्रह के शुभ प्रभाव को नष्ट करता है। ऐसे में आप ये उपाय करते हैं गाय के झूठे पानी का तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। गाय का झूठा पानी अगर आप सिरहाने रख के सोते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ताकत मिलती है और नेगेटिव शक्तियों से आपकी सुरक्षा होती है। सुरभि ऐसी गौ है जो गोलोक में प्रकट हुई थी। ये गौओं की अधिष्ठात्री देवी और गौओं की आदि जननी भी कही गई हैं। ये संपूर्ण में गौ संपूर्ण गौओं में प्रमुख हैं। इनका पूर्व काल में जन्म वृंदावन में सुरभि के रूप में हुआ था और सुरभि नाम था इनका। और भगवान श्री कृष्ण ने भी सुरभि की पूजा की थी, सुरभि माता की पूजा की थी। तो ये बहुत शुभ मानी गई हैं गौ गौ। और जब आप किसी भी गौ को रोटी देते हैं प्रातःकाल तो ये मंत्र बोलें, ओम सुरभ्य नमः बोलकर रोटी देते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। और एक लाख संख्या में जप होने पर ये जब इतना सिद्ध हो जाता है, ये मंत्र सिद्ध हो जाता है और आपको कल्प वृक्ष का काम करता है। कल्प वृक्ष यानी जो इच्छा आपकी है वो इच्छा आप बोल देते हैं तो वो पूरी होती है। आप सुरभि गौ का ध्यान भी कर सकते हैं, जो रिद्धि, ऐसे ध्यान करना है जो रिद्धि, वृद्धि, मुक्ति और संपूर्ण कामनाओं को देने वाली है, जो लक्ष्मी स्वरूपा श्री राधा की सहचरी, गौओं की अधिष्ठात्री, गौओं की आदि जननी, पवित्र रूपा, पूजनीया, भक्तों की अखिल मनोरथ को सिद्ध करने वाली तथा जिनसे सारा विश्व पावन बना है, उन भगवती सुरभि की मैं उपासना करता हूँ। कलश, गाय की मस्तक, गौओं के बांधने के खंभे, शालिग्राम की मूर्ति, जल अथवा अग्नि में सुरभि देवी की भावना करके द्विज इनकी पूजा करे। जो दीप मालिका के दूसरे दिन अगर आप पूजा करते हैं तो ज़बरदस्त आपको लाभ मिलता है। तो आपके सभी ग्रह अगर प्रतिकूल हैं तो गौ का झूठा पानी डालकर आप स्नान भी कर सकते हैं। थोड़ी मात्रा में छींटे देकर ही करें स्नान, इससे आपको ज़बरदस्त लाभ होगा। और अपने शरीर पर गाय के झूठे पानी के आप छींटे देते हैं तो भी आपको लाभ मिलता है। गाय के झूठे पानी में आप दूध मिला दें कच्चा और उसको अपने सिरहाने रखें और प्रातःकाल इस किसी गमले में उसको डालते हैं तो आपको ज़बरदस्त लाभ होता है। नकारात्मक एनर्जी समाप्त हो जाती है और सकारात्मक एनर्जी का भरपूर संचार आपके जीवन में होने लगता है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताना। Thank you.